तो आज की इस वीडियो में हम ctet exam 2022 को लेकर के कुछ इंपॉर्टेंट बातें करने वाले हैं। दोस्तों इसमें अभ्यर्थियों का काफ़ी confusion है कि फॉर्म को कैसे भरें, कौन सी लैंग्वेज को चुनें, किस सब्जेक्ट में हम ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, ctet फॉर्म अप्लाई करते समय आपको दो लैंग्वेज सेलेक्ट करना होता है। अगर आप यूपी टेट या किसी भी राज्य स्तरीय जो परीक्षा है, अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो हिंदी यहाँ पर कंपलसरी होता है और सेकेंड लैंग्वेज में इंग्लिश, संस्कृत, उर्दू तीनों में से आपको कोई एक ऑप्शन चुनना होता है। लेकिन ctet अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो इसमें दोनों लैंग्वेज के ऑप्शन आपको मिलते हैं, इसमें कंपलसरी नहीं रहता, आप कोई भी लैंग्वेज दोनों में से चुन सकते हैं। दोस्तों सपोज that अगर आपने फर्स्ट लैंग्वेज आपका हिंदी है, सेकंड आप जो आपकी बाईस भाषा ऑफर किए जाते हैं उसमें से आप इंग्लिश, संस्कृत, उर्दू कोई भी लैंग्वेज सेकंड लैंग्वेज में आप चुन सकते हैं। तो बहुत से अभ्यर्थी इसमें confusion है कि हम कौन सा सब्जेक्ट चूज़ करें जिसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकें। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि जैसे संस्कृत को ही ले लो तो बहुत सारे अभ्यर्थी बोल रहे हैं कि हम आ, उसको हिंदी से रिलेट करके हम ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं संस्कृत। तो, तो तो मैं आपको बता दूं कि जो ये टेट का एग्ज़ाम नहीं है, क्योंकि टेट के एग्ज़ाम जो, जो होते हैं वो फैक्चुअल होते हैं, कंटेंट बेस्ड होते हैं। तो यहाँ जो होता है ये आपको पेडागोजी यहाँ पे फेस करना है, फिफ्टी परसेंट आपके पेडागोजी मिलेंगे और जो क्वेश्चन होते हैं वो जिस लैंग्वेज, जो लैंग्वेज आपने चूज़ किया है उसी लैंग्वेज के क्वेश्चन होते हैं। ऐसा नहीं है कि आपने संस्कृत को सिलेक्ट किया है तो वो क्वेश्चन आपको हिंदी में देगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जो क्वेश्चन होंगे वो भी संस्कृत में ही होंगे, जो उसके ऑप्शन होंगे वो भी संस्कृत में ही होंगे। तो अगर आप उस संस्कृत को अच्छे से समझ पा रहे हो, उसको ट्रांसलेट कर पा रहे हो हिंदी में, आप उसकी मीनिंग को समझ पा रहे हो, तभी आप उसमें एक अपना बेस्ट दे पाएंगे, अपना अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो दोस्तों बहुत से लोगों का कहना है कि आ, आ, हिंदी को संस्कृत से रिलेट करके हम अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो ये दोस्तों आप टेट में कर सकते हैं, अदर एग्जाम में कर सकते हैं, बट यहाँ ctet में आप नहीं कर पाओगे जब तक कि आपको उसका, उसकी पूरी अच्छे से आपकी मीनिंग ना पता हो, आप उसे समझ ना पाएँ। चाहे वो कोई सब्जेक्ट हो, इंग्लिश हो या संस्कृत हो, कोई भी हो, जब तक आप उसे समझ नहीं पाएंगे नहीं कर पाएंगे। तो आप दूसरों के कहने पे ये ना करें कि आ, मैंने ये सब्जेक्ट लिया तो मेरा इतना स्कोर बना। आपको जो बेटर लग रहा है आप उसको फॉलो करिए, क्योंकि आपसे ज़्यादा आपको कोई नहीं जानता। अगर ऐसा ज़्यादा confusion है तो आप तीन से चार प्रैक्टिस सेट संस्कृत की लगा लो, इंग्लिश की लगा लो, उर्दू की लगा लो। अगर आपको जिसमें लग रहा है कि आप अच्छा स्कोर अपना दे पा रहे हो, आप अपना बेस्ट दे पा रहे हो, आपके अच्छे स्कोर बन पा रहे हैं, आप उस लैंग्वेज को चूज़ कर लो, ये भी आपके पास ऑप्शन है। बाकी जो सभी में जो पेडागोजी होती है दोस्तों भाषा के, वो कॉमन होती है, क्योंकि भाषा का अर्जन सब में ही आता ही है, भाषा का अधिगम आता ही आता है सब में। नॉन चॉम्स्की, इसके अलावा भाषा के कौशल, सुनना, बोलना, पढ़ना से संबंधित क्वेश्चन सारे लैंग्वेज में आएंगे, वो सारे में आएंगे। बस आपको समझना है कि कौन सा लैंग्वेज है जो आप अच्छे से समझ पा रहे हो, जिसमें आप अच्छे से स्कोर कर पा रहे हो।
इसमें जो दोस्तों होता है फिफ्टी परसेंट पेडागोजी होता है, फिफ्टी परसेंट फैक्ट होता है, आप लोग जानते ही हो। अगर आप जैसे संस्कृत की बात ले लो तो तीस तीस का जो आपका संस्कृत है उसमें से पंद्रह तो आपको पेडागोजी ही होंगे। पंद्रह नंबर में आपके जो गद्यांश पद्यांश होते हैं उसमें से आप अगर ग्रामर की बात करें तो चार से पाँच क्वेश्चन आपके ग्रामर के मिलेंगे। बाकी अदर जो होते हैं वो उस पैराग्राफ पर आधारित होते हैं, वहीं से आपको आंसर मिल जाएंगे। तो चार से पाँच क्वेश्चन को आप हिंदी से रिलेट करके आप उस सब्जेक्ट को चूज़ कर रहे हो तो आप इस भ्रम को निकाल दो, यहाँ आप ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाओगे। हाँ, आपको उस चीज़ का नॉलेज है, आप संस्कृत अच्छा अपना बेस्ट दे पा रहे हो, आप उसको समझ पा रहे हो, तो आप बिल्कुल आप उसको चूज़ करिए। दोस्तों I hope कि आपको <laughs> लैंग्वेज को लेकर के डाउट क्लियर हो गए होंगे। और हाँ, आप अगर एग्ज़ाम दे रहे हो, एग्ज़ाम टाइम में अगर आप एग्ज़ाम दे रहे हो तो जो आपने फॉर्म को फिल किया है, फर्स्ट लैंग्वेज मान लीजिए आपने हिंदी सेलेक्ट किया है, सेकंड लैंग्वेज में संस्कृत, इंग्लिश या उर्दू जो भी आपने सेलेक्ट किया है, तो आप एग्ज़ाम में वही लैंग्वेज को उसी लैंग्वेज को करेंगे। आप फर्स्ट लैंग्वेज अगर हिंदी चूज़ किए तो पहला लैंग्वेज जो होगा आपका हिंदी होगा। सेकेंड लैंग्वेज अगर आप देखेंगे तो जो आपने चूज़ किया है वो आपको करना होगा। बहुत से अभ्यर्थी जो होते हैं कन्फ्यूज़न में फर्स्ट में हिंदी किए किए सेकेंड लैंग्वेज में भी जाके हिंदी कर देते हैं, तो उनका जो है तीस से तीस तो तीस साठ नंबर आपका जो है वो आपका बेकार चला जाएगा, कोई मतलब नहीं होगा उस नंबर का। तो दोस्तों इन सब चीज़ों पे आप लोग थोड़ा फोकस करिएगा और I hope कि अब आप लोग को ये चीज़ें समझ आ गई होंगी। दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत शुक्रिया। और अगर इस वीडियो में आपको थोड़ा सा भी कुछ लगा होगा कि मैंने कुछ आपके लिए किया है, आपको कुछ दिया है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर करिएगा, अपना लव और सपोर्ट बनाए रखिएगा। Thank you.